तो फिर हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो फिर गाइस आज हम बनाने वाले हैं Railway Track Changer. तो फिर गाइस इसमें हमें मटेरियल्स चाहिए कुछ six M M square feet PVC pipe और कुछ ice cream sticks और फ्लेक्स kiwik और थोड़ा थोड़ा दिमाग जो कि आपके पास बहुत है। तो फिर गाइस चलते हैं, वीडियो को शुरू कर लें। चलिए गाइस आज हम Railway Track Changer बनाने वाले हैं जो कि आपको पता है। तो फिर गाइस हमारा पूरा सेशन कुछ इस तरह से दिखाई देगा, देख लो। और गाइस ये पूरा हमारा ice cream stick और six M M square feet PVC pipe का यूज़ रहा। तो फिर गाइस इसके बारे में कुछ बता देता हूँ। ये हमारा स्विच है और गाइस ये जो पूरा स्ट्रेट वाला दिख रहा है ये है मेन रेल और ये है साइड रेल। तो फिर गाइस ये जो we type का रेल दिख रहा है ये है we rail या फिर फ्रॉक। और ये गाइस हमारा जो स्विच रेल का ही पार्ट है। और गाइस ये दोनों हमारा चेक रेल है, ये भी चेक रेल है। तो फिर गाइस ये पूरा सिंपल है, इसको पूरा कैसे बनाना है ये वीडियो में पूरा कंप्लीट प्रोसेस उसमें बता दूंगा। तो फिर गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल हम ट्रैक्स के ऊपर चलते हैं। ट्रैक्स नहीं, हाँ गाइस ट्रैक्स के ऊपर चलते हैं, लेकिन उसके आगे स्लीपर्स। तो फिर गाइस यहाँ पे मैंने 9.5 cm के जो ice cream sticks हैं उतने लंबाई के काट के बहुत सारे काट के रख लिए थे। और गाइस यहाँ पे मैंने थोड़ा सेपरेट कर लिया। और गाइस यहाँ पे मैंने 6.5 mm का बीच मतलब 6.5 सेंटीमीटर का बीच का डिस्टेंस रख लिया और साइड वाले 1.5 सेंटीमीटर। ऐसे ही गाइस बहुत सारे ice cream stick को काट के और उसका मेजरमेंट करके रख लिया। और गाइस यहाँ पे ट्रैक्स के लिए मैंने six M M square feet PVC pipe का यूज़ कर रहा हूँ। देख लो गाइस बहुत ही फ्लेक्सिबल है और बनाने में भी बहुत ही आसानी तरह से हमारे हेल्प करेंगे। तो फिर गाइस यहाँ पे स्लीपर्स मतलब जो स्लीपर्स हैं गाइस आपको अगर पता नहीं चल रहा होगा तो, तो फिर गाइस ये हमारा गाइस पूरा 9.5 cm के ही बने हुए हैं। तो फिर गाइस ये हमारे जो स्क्वायर pvc pipe है उन सारे को हमारे जो ट्रैक्स हैं ice cream tracks हैं जो स्लीपर्स हैं उन सारे को अच्छे से फ्लेक्स kiwik की सहायता से अच्छे से चिपका लेना और बीच का गैप 6.5 cm मतलब अच्छे से मतलब मेंटेन करके रखना। तो फिर गाइस को मतलब गाइस ऐसे ही मतलब थोड़े एक आठ दस आठ दस ट्रैक्स मतलब आठ दस स्लीपर्स को ऐसे ही चिपकाते रहो जैसे कि मैं चिपका रहा हूँ कुछ इस प्रकार से गाइस। और गाइस मतलब ऐसा क्यों कर रहा है, मतलब फर्स्ट वाले में थोड़ा यहाँ पे हमें थोड़ा अलग करना है। तो फिर गाइस कुछ इस प्रकार से मतलब थोड़ा अलग करना है, मतलब थोड़े मतलब थोड़े ज़्यादा मतलब एक इतने हद तक इसको ऐसा कर लेना। उसके बाद हम यहाँ पे इन दोनों रेल को सेपरेट करेंगे। तो फिर गाइस यहाँ पे मैंने आठ दस जो स्लीपर्स हैं उसको चिपका लिया। उसके बाद गाइस यहाँ पे मैंने फिर से six M M square feet PVC pipe को लेकर कुछ इस प्रकार से काट रहा हूँ, देख लो।
पूरा क्रॉस पूरा क्रॉस से, जो कि आप देख सकते हो। गाइस कुछ इस प्रकार से मैंने काट लिया, देख लो गाइस। ऐसे ही और एक को भी कर लेना। इसके बाद गाइस इन दोनों को कुछ इस प्रकार से चिपकाओ, जो कि हमारे यहाँ पे वी रेल बन सके। तो फिर गाइस ये रहा हमारा वी रेल पूरा अच्छे से बन गया। इन दोनों को फ्लेक्स क्विक के साथ ऐसे बहुत ही अच्छे से तरह से चिपका लेना। गाइस ये दोनों चिपकाने के बाद मतलब इन ये जो वी रेल पोर्शन है कुछ इस प्रकार से यहाँ पे हमें लगाना है। देखो यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ आपको, देखो गाइस यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से चिपकाओ तो फिर गाइस हमारा जो मेन रेल और साइड रेल दोनों बन जाएंगे कुछ इस प्रकार से, देख लो। इसके बाद गाइस जैसे कि दूसरे एंड पे किए थे हमने वैसे ही स्लीपर्स को चिपका रहा था, वैसे ही इन दोनों मतलब मेन रेल और साइड रेल दोनों पोर्शन पे कर दो ऐसे ही सेम प्रोसेस कुछ इस प्रकार से गाइस। और गाइस हमारा चैनल आपको अच्छा लग रहा है, ऐसे ही और भी वीडियोस चाहिए तो फिर गाइस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और comment section पे आप बताओ ना आपको क्या चाहिए, तो फिर हम करने के लिए पूरा रेडी है। आप सिर्फ बताना है आपको क्या चाहिए, आपको सिर्फ बताना ही है। तो फिर गाइस ऐसे ही मैंने मेन रेल को पूरा अच्छे से चिपका लिया। उसके बाद गाइस यहाँ पे मैंने साइड रेल को भी ऐसे ही कर लूँगा। तो गाइस देख लो कुछ इस प्रकार से। गाइस यहाँ पे थोड़ा मतलब एकदम बेंड होने के लिए थोड़ा मुश्किल हो रहा है। तो फिर गाइस हमने क्या किया, यहाँ पे पूरा जो पॉइंट रेल है, वी रेल का जो पॉइंट है वहाँ से स्टार्ट कर लिया, तो फिर वहाँ से थोड़ा आसानी है। और गाइस ये यहाँ पे 6.5 mm का बीच में जो गैप है अच्छे से मेंटेन कर लेना, जो कि हमारे यहाँ पे पूरा मेन है। अगर कुछ भी अगर सिक्स सी एम ले लेते हो पूरा गलत हो जाएगा, पूरा गलत हमारा यहाँ पे पूरा Track Changer ही वेस्ट हो जाएगा। यहाँ पे कुछ भी अगर इतना सा भी अलग हो गया ना पूरा गलत हो जाएगा और पूरा वेस्ट हो जाएगा काम पूरा। गाइस ऐसे ही 6.5 mm का 6.5 mm नहीं 6.5 cm का बीच में गैप मेंटेन करते ही रहना। मैं भूल बता रहा हूँ, सॉरी। गाइस 6.5 cm का गैप मेंटेन करते ही रहना और गाइस फ्लेक्स क्विक के साथ अच्छे से चिपका लेना। गाइस गाइस वीडियो को लाइक कर दो, जल्दी से जल्दी लाइक कर दो भाई, बहुत मुश्किल से बना रहा हूँ आपके लिए। गाइस कुछ इस प्रकार से आप भी चिपका लेना गाइस। और ये जो बीच वाला जितना भी पोर्शन है जैसा है उतना मतलब उतने ही गैप पे आप पूरे जितने ice cream sticks हैं मतलब जो स्लीपर्स हैं वैसे चिपकाओ। और गाइस हमने यहाँ पे पूरे दोनों एंड पे पूरा कंप्लीट कर लिया गाइस, देख लो कुछ इस प्रकार से हमने दोनों एंड पे कंप्लीट कर लिया। इसके बाद गाइस जैसे कि आपको मैंने पहले बताया, अभी यहाँ पे जितना भी गैप है उतना ही आपको चिपकाना है, मतलब उतना मतलब 6.5 cm का यहाँ पे मतलब गैप मेंटेन करने का ज़रूरत नहीं, जितना वहाँ पे हम मतलब पूरा फ्री जितना वो स्पेस ले रहा उतना पे वो चिपकाते ही रहना। अब देख लो यहाँ पे जैसे कि मैं कर रहा हूँ, देख लो गाइस, मतलब क्योंकि गाइस यहाँ पे हमारा जो स्विच रेल बनेगा ना गाइस, ये स्विच रेल यहाँ पे फिक्स होगा, तो फिर गाइस यहाँ पे हमारा मेन रेल और साइड रेल को दोनों को अलग अलग करेगा यहाँ पे ही।
इस वाले पोर्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है गाइस, ये अगर थोड़ा भी मतलब थोड़ा भी गलत हो गया पूरा मतलब पूरा वेस्ट हो जाएगा पूरा हमारा Track Changer. तो फिर गाइस यहाँ पे सावधानी रखना, आप थोड़ा अच्छे से करना लेना गाइस। यहाँ पे जितना वो गैप मेंटेन हो रहा उतना वैसे ही लगाते रहना। और गाइस आपको अगर यहाँ पे जो बीच वाला गैप को आप कवर कर मतलब ice cream stick का लंबाई आपको मतलब जितना लंबाई चाहिए वहाँ पे नहीं हो रहा होगा, तो फिर यहाँ पे गाइस आप दो, दो ice cream stick यूज़ करके कर लेना, जैसे कि मैं अभी करूँगा गाइस। देखो वीडियो में पता चल जाएगा आपको आ गई। तो फिर गाइस यहाँ पे अच्छे से ice cream stick को लगाओ, जितना ice cream चाहिए उतना ice cream स्टिक्स को आप चिपकाओ गाइस। यहाँ पर गाइस यहाँ पे देख लो, यहाँ पे मेरे और एक जो स्टॉक रेल है वहाँ पे हमारा ice cream stick नहीं मतलब वो नहीं जा रहा। तो फिर यहाँ पे मैंने दूसरा ice cream stick लिया कुछ इस प्रकार से, और उन दोनों ice cream स्टिक्स को मैंने फ्लेक्स क्विक के साथ अच्छे से चिपका लिया। वैसे ही कर लेना गाइस, पूरा पोर्शन जितना भी बीच वाला पोर्शन है ऐसे ही पूरा कंप्लीट करके कर लेना, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। तो फिर गाइस यहाँ पे जो बीच वाला पार्ट है हमारे यहाँ पे स्विच रेल बन जाएगा। और गाइस ये स्विच रेल मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट है गाइस। यहाँ पे जो स्विच बनेगा ना गाइस, ये स्विच के मतलब हेल्प से ही हमारा जो साइड रेल मेन रेल्स के द्वारा मतलब हमारा ट्रेन जाएगा आएगा गुजरेगा सब कुछ करेगा। तो फिर गाइस ऐसे ही गाइस यहाँ पे एक फ्लेक्स kiwik का बॉटल ख़त्म हो जाएगा पक्का, ठीक है ना। एक फ्लेक्स kiwik का बॉटल ख़त्म हो जाएगा, मेरा भी ख़त्म हो गया। आपको मेरा पूरा एक्सपीरियंस बता दूंगा यहाँ पे। तो फिर गाइस यहाँ पे मैंने फिर से सेम जैसे कि मैं क्रॉस में काट के रखा था ना, वैसे पहले जैसे किया था वैसे ही यहाँ पे भी किया, लेकिन यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा क्रॉस करके किया था। और गाइस यहाँ पे मेरा 6.5 cm का गैप थोड़ा बढ़ गया, मतलब 6.8 cm, 6.8 cm का गैप हो गया वहाँ पे। तो फिर गाइस यहाँ से हमारा स्विच रेल, स्विच रेल का लंबाई यहाँ से हमारा होगा। और गाइस ये जो मतलब यहाँ पे जो स्विच रेल का एक एंड मतलब एक साइड बना रहा हूँ, ये हमारा यहाँ पे बीच वाला गैप 6.5 cm लगेगा। कुछ यहाँ इस तरह से चिपका हो गया, यह देख लो। जैसे कि मैंने उस साइड का जो मेन रेल का स्टॉक रेल से और ये स्विच रेल से 6.5 cm का गैप मेंटेन करके रख रहा हूँ, देख लो कुछ इस प्रकार से आप भी कर लेना। तो फिर गाइस आपको बहुत ही आसानी होगा। और गाइस ये पूरा मतलब पूरा चिपकाना नहीं है आपको, कुछ हद तक चिपकाना है, मैं आपको बताऊंगा कहाँ से चिपकाना नहीं है। तो फिर गाइस ये देख लो यहाँ पे इतना तक हमने चिपकाया। उसके बाद गाइस देख लो यहाँ पे हमारा यहाँ पे जो रेल है, जो स्विच रेल का एक साइड वाला रेल है, वो हमारा हिलना चाहिए, मतलब थोड़ा बेंड होना चाहिए। उसके बाद गाइस हमारा जो साइड मतलब साइड रेल है उसके लिए भी स्विच रेल जो चाहिए वो वाला भी लगा रहा हूँ। यहाँ पे देख लो कुछ इस प्रकार से। यहाँ पे गाइस हमारे यहाँ पे थोड़ा बेंड होना चाहिए, मतलब क्योंकि हमारे यहाँ पे जो साइड रेल है थोड़ा कर्व्ड है। तो फिर गाइस यहाँ पे थोड़ा कर्व होने के लिए मतलब जो कर्व रेल है उसके लिए भी आप बना लेना कुछ इस प्रकार से। देख लो गाइस ऐसे ही आप भी बना लेना।
देख लो। और गाइस यहाँ पे जो साइड रेल का स्टॉक रेल है और जो स्विच रेल का एक साइड वाला रेल है वहाँ से आप मेज़र कर लेना यहाँ पे कुछ इस प्रकार से। और 6.5 cm का गैप मेंटेन करके रखना। अगर कुछ भी गलत हुआ पूरा रॉन्ग हो जाएगा, पूरा आपका जितना भी आप परिश्रम किए पूरा वेस्ट हो जाएगा गाइस, देख के करना। उसके बाद गाइस कुछ इस प्रकार से आप भी चिपका लेना, जैसे कि मैंने हमने पहले किया था, जो मेन रेल का स्विच रेल था थोड़ा ही चिपकाया, वैसे ही यहाँ पे भी आपको थोड़ा ही चिपकाना है। देख लो कुछ इस प्रकार से। उसके बाद गाइस ये रहा हमारा दोनों मतलब दोनों स्विच रेल, एक मेन रेल का स्विच रेल और एक साइड रेल का स्विच रेल, दोनों हमने चिपकाया नहीं, सिर्फ इतना ही रखा। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको क्या करना है, बीच में आपको एक ice cream stick लेना है। एक ice cream stick को लेकर हमारा जो दोनों स्विच रेल थे, मतलब दोनों जो साइड रेल के स्विच रेल और मेन रेल के स्विच रेल, दोनों को ऐसे चिपकाना है जैसे कि बीच में थोड़ा गैप मेंटेन रह सके। देख लो जो स्टॉक रेल को है दोनों साइड पे गैप मेंटेन होना चाहिए, कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पे चिपकाना है। तो फिर गैस यहाँ पे हमारा दो जो एक अगर साइड रेल पे गया तो फिर हमारा मेन रेल को मतलब थोड़ा गैप रहेगा, अगर मेन रेल पे गया तो साइड रेल पे गैप रहेगा। कुछ इस प्रकार से देख लो गाइस, देख लो कुछ इस प्रकार से। और गाइस यहाँ पे मैंने यहाँ पे हमारा थोड़ा एक्स्ट्रा हो गया था वो वाला पार्ट, तो फिर वहाँ पे हमने काट लेते हैं। और यहाँ पे गाइस हम चेक रेल बना लेते हैं और वी रेल को पूरा कंप्लीट कर लेते हैं गाइस। देख लो गाइस यहाँ पे मैंने क्या किया, एक जो six M M square feet pipe है वहाँ पे थोड़ा बीच में काट के कुछ थोड़ा सा बेंड कर लिया। देख लो आप, थोड़ा सा ही बेंड है। आपको मैं वो वो कैसे किया, वो मतलब जो दूसरा साइड वाला भी जो वहाँ पे चेक रेल बनाएंगे अब वहाँ पे मैं आपको बता दूंगा। देख लो कुछ इस प्रकार से आपको भी चिपकाना है। देख लो गाइस बहुत ही आसान है, थोड़ा सा दिमाग यूज़ करना है, जैसे कि आप मैं पहले ही बता लिया था, वो दिमाग आपके पास बहुत है। तो फिर गाइस इसके लिए एक लाइक तो बनता है, वीडियो पर लाइक कर दो गाइस और चैनल को सब्सक्राइब कर दो जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी भाई 500 सब्सक्राइब जल्दी से जल्दी बनाओ, अभी 200 ही है, जल्दी बनाओ गाइस। क्या गाइस आपको प्यार मुझे चाहिए ही चाहिए, मतलब गाइस क्या बोलूँ। ठीक है अभी वीडियो पर आ जाते हैं। देख लो गाइस यहाँ पे मैं हमारा थोड़ा और एक स्लीपर चाहिए था, तो फिर यहाँ पे मैंने और एक स्लीपर को भी ऐड कर लिया। और गाइस यहाँ पे देख लो एक मतलब पीवीसी मतलब सिक्स एम एम वाला pvc pipe लिया और यहाँ पे थोड़ा सा काट लिया। देख लो कुछ इस तरह से काट के यहाँ पे थोड़ा बेंड करके चिपका लिया, देख लो कुछ इस प्रकार से। और गाइस यहाँ पे मैंने ice cream stick का पूरा सीधा से मतलब एकदम स्ट्रेट लग सके कुछ इस प्रकार से मैंने यहाँ पे ice cream stick का हेल्प से थोड़ा स्ट्रेट करके लगा रहा हूँ। देख लो गाइस तो फिर हमारे यहाँ पे थोड़ा भी आ, मतलब गलत नहीं हो सके। और गाइस यहाँ पे क्या हुआ, मैंने जब चेक किया गाइस यहाँ पे थोड़ा मतलब थोड़ा बीच में गैप ज़्यादा हो जा रहा था। तो फिर यहाँ पे क्या किया मैंने, फिर से और एक ice cream stick को लिया, वहाँ पे बीच में रख लिया और जो एक्सेस पार्ट है मैंने काट लिया, देख लो कुछ इस प्रकार से गाइस। और गाइस अभी चेक रेल बना लेते हैं। और गाइस चेक रेल को बनाने के लिए तो आपको आपको क्या करना है, सिर्फ एक six M M square feet pipe P V C pipe को काट लेना है थोड़ा छोटे छोटे पीस में, और वैसे कुछ इस प्रकार से थोड़ा बेंड करके चिपका लेना, जो क्योंकि ये साइड रेल है थोड़ा कर्व रहता है, इसके लिए वो भी थोड़ा कर्व बना देना आप भी। उसके बाद गाइस जैसे कि आपको पता है मेन रेल पूरा सीधा रहता है, मतलब सीधा ही है, तो फिर यहाँ पे कुछ बेंड करने का ज़रूरत ही नहीं है, थोड़ा बीच में गैप मेंटेन कर लेना और यहाँ पे हो गया हमारा। तो फिर गाइस पूरा कंप्लीट हो गया हमारा यहाँ पे पोर्शन, देख लो गाइस। अभी टेस्टिंग कर लेते हैं गाइस। हमने बोगी बना लिया था पहले से ही, मतलब आपको तो पता है हमने बोगी बनाया है। और गाइस हमारे यहाँ पे बोगी पूरा फ्रीली मूवेबल हो रहा है, देख लो गाइस, सिर्फ स्विच को चेंज करते ही और एक मतलब मेन रेल साइड रेल दोनों पे चल रहा है पूरा। गाइस हमारा पूरा Track Changer कंप्लीट प्रोसेस में बन गया। आप भी ऐसे बना लेना। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो फिर इस वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों आपको एक चीज़ दिखाना है, चीज़ नहीं जो वीडियो पे बनाए थे वही है, लेकिन थोड़ा अलग ही वे में, ठीक है ना गाइस। तो फिर इसके लिए एक लाइक बनता है, एक लाइक वीडियो पे एक लाइक बनता है। और गाइस आपको एक चीज़ बताना है भाई, सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करो। तो फिर गाइस ये वाला, ये वाला तो आप देख लिए, वीडियो पे ही बनाया हूँ मैं, देख लिए। इसका बड़ा भाई, इसका बड़ा भाई पहले वही जन्म हुआ था, पता है ना आपको, वही जन्म हुआ था। तो फिर देख लो भाई, देख लो, ये पूरा का पूरा भाई ice cream stick से बना हुआ है, सिर्फ ice cream stick से, देख लो। अगर आपको ऐसा ice cream stick से, सिर्फ ice cream stick से अगर आपको बनाना है तो फिर आप मुझे comment section पे ज़रूर बताइएगा, मैं फिर से कोशिश कर दूंगा आपके लिए इसका और एक छोटा भाई आ जाने के लिए। तो फिर <laughs> मिलता है अगली वीडियो पे। और एक बात गाइस, गाइस गार्ड कोच आने ही वाला है गाइस, पेंट नहीं मिल रहा है, लॉकडाउन है, पेंट मिल जाएगा तो, तो फिर हमारा वीडियो हो जाएगा और यूट्यूब पर अपलोड हो जाएगा गाइस, और वो जल्द से जल्दी आ जाएगा, ठीक है ना गाइस। और मिलते हैं अगली वीडियो पे, तो फिर bye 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 bye.